नमस्कार, मैं विक्रम, आप देख रहे हैं Rangilo Jhunjhunu. Jhunjhunu जिले के सुल्ताना ग्राम पंचायत के नज़दीक ही एक ढाणी है, गुजरों की ढाणी। वहाँ से चोरी का एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है, जहाँ एक चोर दो महिलाओं के कपड़े ही चुरा ले गया। ये बात जैसी जानकारी मिल रही है कि गुजरों की ढाणी के रहने वाले राजस्थान पुलिस के एक कांस्टेबल विनोद की पत्नी नीतू जब सुबह सोकर उठी तो उसने अपने घर के आंगन में रस्सी पर सूख रहे कपड़ों को संभाला तो कपड़े वहाँ नहीं मिले। उसने आसपास में तलाश करना शुरू किया तो रिश्ते में उसकी जेठानी लगने वाली भगवती ने भी उधर से उसको बताया कि बाथरूम में उसके कपड़े रखे हुए थे, वो भी नहीं मिल रहे। तो उसके बाद उन्हें आशंका हुई कि कहीं कपड़े चोरी हो गए हैं। और उसके साथ ही एक बड़ी बात ये कि जैसा भगवती ने बताया कि उन कपड़ों के साथ उसने अपनी सोने की चैन जो पहन रखी थी वो भी उन कपड़ों के साथ ही रखी हुई थी और वो भी उनके साथ ही चली गई। तो एक तरीके से कहा यह जाए कि जो चोर कपड़े चुराने आया था उसके तो अपने आप से ही मौज हो गई, सोने की चैन भी उसे मिल गई। लेकिन बड़ी बात यह है और आसपास के इलाके में इस चोरी की घटना है वो चर्चा का विषय इसलिए बनी हुई है कि ये जो महिलाओं के कपड़े चुराए गए हैं ये कुछ ही दूर सड़क के किनारे जलाया गया है। और ये एक तरीके से घटना को वहाँ के लोग एक टोने टोटके से जोड़ रहे हैं। अंधविश्वास का जो एक आलम है ये महिलाओं के कपड़े चुरा कर और उन्हें कुछ दूर ले जाकर जला देने को एक तरीके से जो टोना टोटका होता है उस तरीके से इनको जोड़कर देखा जा रहा है। लेकिन सच में ये एक ऐसी घटना है जो वास्तव में आसपास में चर्चा का विषय बनी हुई है और एक अजीबोगरीब ये चोरी का मामला।